नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SL GK hub में। एक बार फिर से हाजिर हैं हम आपके साथ में biology के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ में, और हम चर्चा कर रहे थे जीवाणु, विषाणु और लाइकेन के बारे में और उनसे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। बट उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। नाइट्रोजन चक्र में निम्नलिखित में से कौन भाग नहीं लेता है? ऑप्शन है हमारे पास बैक्टीरिया, CO2 यानी कि carbon dioxide, HNO3 and NH3। तो जो नाइट्रोजन चक्र है उसके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो भाग नहीं लेता है। प्रकृति में नाइट्रोजन की सबसे अधिक मात्रा पाई जाती है और वायुमंडल की बात करें तो वायुमंडल में नाइट्रोजन मुख्यतः कार्बनिक nitrogen, ammonium ion, nitrate ion तथा नाइट्रोजन गैस के रूप में पाई जाती है। लेकिन कुछ जीव जैसे कि जीवाणु और शैवाल को छोड़कर इसका सीधे प्रयोग करना संभव नहीं है। तो गैसीय नाइट्रोजन का जीवधारियों द्वारा हाँ, प्रयोज्य रूप से परिवर्तन करने के लिए प्राक-, प्राकृतिक स्थिरीकरण आवश्यक है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण में राइजोबियम बैक्टीरिया की अहम भूमिका होती है। तो उनके द्वारा इसको जो है जो पौधों के एक खाद्य सामग्री के रूप में परिवर्तित किया जाता है और उसके बाद में इसको पौधे हैं ग्रहण करते हैं। तो ये था जो ऑप्शन बी है, इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इनमें से कौन कीट भक्षी पौधा नहीं है? ऑप्शन है हमारे पास pitcher plant, bladderwort, butterwort and hornwort. तो बात करें हॉर्नवर्ट जो कि एक कीट भक्षी पौधा नहीं है, बाकी सारे हैं जो कि कीट भक्षी पौधे हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा समूह, समूह के पौधों को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है। यहाँ पर मिस्टेक हो गई, शैवाल है यहाँ पर, शैवाल, शैवाल कहा जाता है।
किस समूह के पौधों को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है? तो ऑप्शन है हमारे पास टेरिडोफाइटा, थेलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड अनावृत बीजी। तो बात करें आमतौर पर जो है जो कि शैवाल तथा fungi दोनों ही थेलोफाइटा के अंदर रखा जाता है इन्हें, और ये अति प्राचीन अथवा सरल पादप के रूप में भी इनके इन्हें जाना जाता है, जिनमें पादप अंग, जड़, तना, पत्तियों के रूप में नहीं होते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी थेलोफाइटा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है? यहाँ पर नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया की बात की गई है। जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है जो कि इनमें से देखते हैं, ऑप्शन है हमारे पास साल्मोनेला, ऑप्शन बी है राइजोबियम, ऑप्शन सी है ई कोली, ऑप्शन डी है स्यूडोमोनास। तो अगर बात करें नाइट्रोजन फिक्सिंग की, बात करें नाइट्रोजन फिक्सिंग की तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो है वो होगा राइबो राइजोबियम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी राइजोबियम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, जब दूध खट्टा हो जाता है तो उसमें उत्पन्न होता है। ऑप्शन है हमारे पास एसिटिक एसिड, ऑप्शन बी है H C L, option C है lactic acid and option D है KCl। तो बात करें जब दूध खट्टा हो जाता है उसमें लैक्टिक एसिड है जो कि उत्पन्न होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, जानवरों का वह कौन सा वायरल रोग है जो मनुष्यों में एक संक्रमित जानवर के काटने से फैलता है? ऑप्शन है हमारे पास हीमोफीलिया, कैंसर, रेबीज एंड गलसुआ। तो बात करें जो रेबीज है जो कि जानवर के काटने से जो है मनुष्य के अंदर फैलता और ये एक संक्रमित जानवर के काटने से एक जो मनुष्य में फैलने वाला एक प्रकार का रोग है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, एचआईवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होता है। तो ऑप्शन है हमारे पास मच्छर के न काटने से, मच्छर के काटने से, गंदे पानी से, साथ खाना खाने से। तो अगर बात करें एचआईवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होता है, वो है वो होता है मच्छर के काटने से। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, मच्छर के काटने से प्रसारित नहीं होता है। बाकी यहाँ पर देखा जाए तो आ, और ऑप्शन भी जो है सिमिलर है, तो अगर इसके अंदर ऑप्शन है हमारे पास नन ऑफ दीज, तो उसको हमें इस समय टिक करना होता, क्योंकि यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं मच्छर के न काटने से भी एचआईवी प्रसारित नहीं होता है, गंदे पानी से भी नहीं होता है और साथ खाना खाने से भी नहीं होता है। चलते बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, पोलियो वैक्सीन की खोज की गई थी। ऑप्शन है हमारे पास Gregor John Mendel, Darwin, Jonas Salk and Albert Sabin द्वारा। तो पोलियो की वैक्सीन है जो कि जोनास साल्क के द्वारा इसकी खोज की गई थी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी जोनास साल्क। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, ओरल पोलियो वैक्सीन विकसित की गई थी। तो सेम तरीका के क्वेश्चन है, बट इसके अंदर जो है आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पर बात की गई है ओरल पोलियो वैक्सीन विकसित किसके द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन है हमारे पास Charles Darwin, Jonas Salk, Albert Sabin द्वारा और इनमें से कोई नहीं। तो जो जोनास साल्क है उन्होंने पोलियो की वैक्सीन की खोज की थी, पर बात करें जो ओरल पोलियो की वैक्सीन की विकसित करने की, वो है अल्बर्ट सोबिन के द्वारा इसको विकसित किया गया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अल्बर्ट सोबिन द्वारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, जीका virus मनुष्य संचालित होता है। ऑप्शन हमारे पास खाना खाने से, गंदे पानी पीने से, किसी व्यक्ति के संपर्क आने से और मच्छर के द्वारा काटने से। तो बात करें जीका virus की, तो ये जीका virus है जो कि मच्छर के द्वारा संचालित होता है, यानी कि मच्छर के द्वारा इसका संक्रमण होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, पीला बुखार मुख्य रूप से इंसानों में फैलता है। ऑप्शन है हमारे पास एडिस एजिप्ट नामक मच्छर के काटने से, विषैला फूड खाने से, किसी व्यक्ति के संपर्क में आने से या इनमें से कोई नहीं। तो जो पीला बुखार है यानी कि पित्त ज्वर के नाम से भी जाने जाते हैं इसे, तो ये फैलता है जो कि एडिस एजिप्ट नामक मच्छर के काटने से होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए एडिस एजिप्ट नामक मच्छर के काटने से। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, चेचक के टी, टीका की खोज किसने की थी? यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। टीटक चेचक के टीके की खोज किसने की? तो ऑप्शन है हमारे पास अल्बर्ट सोबिन द्वारा, एडवर्ड जेनर, डार्विन या इनमें से कोई नहीं। तो अगर चेचक के टीके की बात करें तो चेचक का टीका जो है एडवर्ड जेनर के द्वारा खोजा गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, एड्स का विषाणु रक्त में किसकी वृद्धि को प्रभावित करता है? तो अगर बात करें एड्स के विषाणु की, तो यह जो है ऑप्शन दिए हैं हमारे पास, एस कोशिका, एल कोशिका, टी कोशिका या इनमें से कोई नहीं। तो जो एड्स का जो विषाणु है, जो कि टी सेल होती है हमारी, उसको वृद्धि को प्रभावित करता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, टी सेल कोशिका। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, दूध को इस्तेमाल करने से पहले हम उसे क्यों उबालते हैं? ऑप्शन है हमारे पास, दूध को गर्म करने के लिए, सूक्ष्म दूध में सूक्ष्म जीवों को मारने के लिए, दूध का कलर चेंज करने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्त दूध को जो है उबाला जाता है ताकि उसमें जो भी सूक्ष्म जीव है जो कि मर जाएं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, पोरीफेरा क्या है? पोरीफेरा की बात करें तो ऑप्शन है हमारे पास जीवाणु, विषाणु, संघ या इनमें से कोई नहीं। तो पोरीफेरा एक प्रकार का संघ यानी कि एक फाइलम है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, संघ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर पाई जाने वाली सूक्ष्मतम वनस्पति है। ऑप्शन है हमारे पास यूग्लीना, शैवाल, एल्गी या इनमें से कोई नहीं। अगर बात करें पृथ्वी पर पाई जाने वाली सूक्ष्मतम वनस्पति की, तो वो है एल्गी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, एल्गी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन, अनियंत्रित कोशिका विभाजन से क्या होता है? ऑप्शन है हमारे पास एचआईवी, कर्क रोग, चेचक और हैजा। तो बात करें अनियंत्रित कोशिका विभाजन से कर्क रोग यानी कि कैंसर होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, मलेरिया होता है। ऑप्शन है हमारे पास मच्छरों के काटने से, कीटों के काटने से, प्लाज्मोडियम परजीवी से या मादा एनाफिलीज से। तो मलेरिया मलेरिया की बात करें तो मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम परजीवी के द्वारा यह फैलता है। तो इसका सही आंसर होगा मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम परजीवी से होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, फाइलेरिया रोग किसके कारण होता है?
ऑप्शन हमारे पास विषाणु, जीवाणु, कृमि और प्लाज्मोडियम। तो फाइलेरिया की बात करें तो फाइलेरिया यानी कि कृमि, फाइलेरिया रोग है जो कि कृमि यानी कि वॉर्म के द्वारा यह फैलता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा जीव है जिसके अंदर रक्त नहीं होता पर श्वसन करता है? ऑप्शन है हमारे पास यूग्लेना, अमीबा, हाइड्रा या इनमें से कोई नहीं। तो अगर बात करें हाइड्रा की तो हाइड्रा है जो कि एक प्रकार का जीव है जिसके अंदर रक्त नहीं होता है पर यह श्वसन करता है। ये थे दोस्तों आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि वनडे एग्जाम्स के अंदर डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।